Hello everyone, welcome to my YouTube channel literatureship। आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे PREVIOUS YEAR QUESTIONS में से 20 क्वेश्चंस जो कि होंगे grammar और linguistics में से। So the very first question is the study of meaning. The study of meaning इसको क्या बोलते हैं? फोनोलॉजी, मॉर्फोलॉजी, सिंटेक्स या फिर सेमेंटिक्स। अब स्टडी ऑफ मीनिंग को हम बोलते हैं सेमेंटिक्स, ठीक है। अब इसको याद करने के लिए भी मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगी। Study of meaning S M, ठीक है, ये एस, इसको ऐसे याद रखेंगे हम, study of meaning S M. तो आंसर क्या है इसका? सेमेंटिक्स। सेमेंटिक्स में भी क्या है? एस एम है, दोनों वर्ड्स हैं, तो इसको ऐसे हम याद करेंगे। The study of meaning is called semantics. Next question is dash is a unit of speech which is at the level higher than the speech sound और फोनीम। ये एक ऐसी यूनिट ऑफ स्पीच है जो कि स्पीच साउंड और फोनीम जिसको हम कहते हैं उससे एक कदम ऊपर है, ठीक है। सबसे छोटा होता है फोनीम। जब भी हम कोई वर्ड बोलते हैं तो उसमें सबसे छोटी जो यूनिट है स्पीच की वो होती है फोनीम। अब फोनीम से जो आगे जो चीज होती है वो होती है सिलेबल, ठीक है। तो इसका आंसर बनेगा सिलेबल। इंटोनेशन और पिच जो है ये प्रोनाउंसिएशन से रिलेटेड है कि किसी वर्ड को हम कैसे बोलते हैं, स्ट्रेस भी उसी में आता है। लेकिन यहाँ पर यूनिट ऑफ स्पीच की बात की गई है तो दैट इज सिलेबल। सबसे छोटी जो यूनिट ऑफ स्पीच है वो होती है फोनीम और उसके बाद होती है syllable. Question number third is choose the correct option. Tariq said hurray I have won the match. अब ये क्वेश्चन जो है हमें नरेशन में से आया है, ठीक है। इसको हमने जब हम चेंज करना है, ठीक है, तो क्या करेंगे, इसका आंसर ढूंढना है हमने। हुर्रे, सबसे पहले देखेंगे हम यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, हुर्रे। हुर्रे मीन्स खुशी की बात है। क्या खुशी की बात है कि वो जो है मैच जो है वो जीत चुके हैं, ठीक है। अब इसको हमने चेंज करना है तो सबसे पहले हम नजर मारेंगे exclaimed with joy, said with joy, exclaimed with joy, exclaimed with joy. अब यहाँ पर ये हमें पता है कि हुर्रे है यानी कि खुशी की बात है, तो सैड विद जॉय तो कभी भी नहीं आएगा, ठीक है। जब भी कोई खुशी की बात होती है तो आंसर में जो है एक्सक्लेम्ड विद जॉय आएगा। अब हमारे पास थ्री ऑप्शंस रह गए हैं, तो अब तीनों में से सही ऑप्शन को ढूंढना है। अब हम देखेंगे यहाँ पर दैट लगा हुआ है, दैट लगा हुआ है, यहाँ पर जो है दैट नहीं लगा हुआ है, सो ये भी ऑप्शन जो होगी गलत होगी, क्योंकि जब भी हम डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं तो दैट लगाना जो है वो मस्ट होता है। सो दो ऑप्शंस हमारी कट हो गई। अगर आपको रूल्स नहीं भी आते हैं तो भी आप इजीली कर सकते हो, क्योंकि आपको बेसिक रूल्स तो है पता ही होंगे। अगर आप mastercadreenglish के लिए अप्लाई करो तो आपको बेसिक रूल्स तो पता ही होंगे। अभी मैंने जो दो बताए अभी तक वो बेसिक रूल्स थे कि हुर्रे है खुशी की बात है तो एक्सक्लेम्ड विद जॉय आगा आएगा, तो यहाँ पर सैड विद जॉय था पहला तो ऑप्शन हमने इसी में कट कर दिया, सेकंड में दैट नहीं लगा हुआ था वो भी कट कर दिया।
अब हमारे पास ये दोनों बचे हैं। अब इसमें क्या है, Tariq exclaimed with joy that he had won the match. Tariq exclaimed with joy that he has won the match. जब भी हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करेंगे तो हैव जो है हैड में चेंज होगा। तो यहाँ पर क्या लगा हुआ है, हैज, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। यहाँ पर लगा हुआ है had, so this is the right option. Tariq exclaimed with joy that he had won the match. अब नेक्स्ट जो है वो है teacher said let the boy go home now. अब ये भी डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में बनाना है, तो इसमें क्या करेंगे, the teacher asked if the boy might go home, teacher said the boy, teacher said that. अब आस्क्ड वाला तो है ही नहीं क्योंकि इसमें कुछ भी पूछा नहीं गया, कोई भी क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। टीचर तो जो है वो कमांड दे रहा है, ऑर्डर दे रहा है, let the boy go home now. So asked की तो कोई बात बनती नहीं है, सो ये हो जाएगा cross. Second is the teacher said the boy might be allowed to go home then. इसमें भी ये गलती हो गई है, देखो यहाँ पे भी दैट नहीं था, यहाँ पे भी दैट नहीं है, तो ये भी ऑप्शन जो है हो गया हमारा गलत। बहुत ध्यान से आपको चूज करने पड़ेंगे। Third is the teacher said that the boy might be allowed to go home then. इसमें अभी तक हमें कोई गलती नजर नहीं आ रही है। Then the teacher said that the boy must be allowed to go home now. अब यहाँ पर देखो नाउ लगा हुआ है ना, नाउ तो चेंज होता है then में, ठीक है। जब हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं तो नाउ, नाउ जो है then में चेंज होता है, तो अभी यहाँ पे तो नाउ का नाउ ही है, सो ये हो गया ऑप्शन गलत। So right option is C, तो सी जो है हमारा राइट आंसर है। Next is choose the one which best expresses the meaning of the idiom phrase they were having a whale of time dancing and singing. अब ये एक idiom है having a whale of time, तो इसका मतलब क्या होगा, to enjoy yourself very much, to enjoy life, to enjoy leisure time, to enjoy with loved ones. अब having a whale of time, ठीक है कि टाइम बहुत ज़्यादा है हमारे पास, तो उसको क्या करेंगे, एंजॉय करेंगे ना, लेजर टाइम नहीं है, ठीक है, लेजर टाइम नहीं है, इसका मतलब, इसका मतलब एंजॉय लाइफ को भी एंजॉय करना इसका मतलब नहीं है, इसका लव्ड वंस के साथ भी एंजॉय करना नहीं है, इसका मतलब है to enjoy yourself very much. Next is choose the correct spelling. इनमें से करेक्ट स्पेलिंग को चूज करना है। एमेच्योर का जो करेक्ट स्पेलिंग है वो है ये, ठीक है। इसका मतलब है कोई ऐसा पर्सन जिसमें कोई स्किल नहीं है। जब हम कहते हैं कि तुम कितने इमेच्योर हो, इमेच्योर होकर ये बात कर रहे हो, तो मीन्स कि not having skills, a person with no skills, उसको हम बोल सकते हैं immature. Find the misspelled word. Misspelled word में देखेंगे एनेक्स जो है वे भी, ये भी राइट स्पेलिंग्स हैं, एनिमेट के भी राइट है, एनिमोसिटी के भी राइट है, लेकिन एनिवर्सरी के जो स्पेलिंग है वो बिल्कुल गलत है क्योंकि इसमें डबल एन आएगा। So this is the answer. Misspelled means जो गलत स्पेलिंग्स है उसको चूज करना है। Transform the given sentence into assertive sentence. अब हमने असर्टिव में चेंज करना है। असर्टिव मीन्स सिंपल डिक्लेरेटिव, जिसमें कोई नो नोट नहीं होगा, कोई क्वेश्चन नहीं होगा, उसमें चेंज करना है। सो, हमारे पास सेंटेंस क्या है, how gorgeous is the sunset. Sunset कितना गॉर्जियस है। अब ये देखो, ये है साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन, यानी कि ये एक एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है। हमने एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस को असर्टिव में चेंज करना है, ठीक है। How is the sunset so gorgeous, how is the sunset so gorgeous. अब ये एक्सक्लेमेटरी है और ये हो गया क्वेश्चन मार्क आ गया इसमें, तो ये बन जाएगा इंटेरोगेटिव। इंटेरोगेटिव में तो हमने बनाना नहीं है, हमने किसमें बनाना है, असर्टिव में बनाना है, सो ये ऑप्शन होगी हमारे पास गलत। The sunset is gorgeous isn't it, the sunset is gorgeous isn't it, तो ये भी जो है ये क्या हो गया, क्वेश्चन टैग लगा हुआ है, तो क्वेश्चन टैग तो हमने यूज ही नहीं करना है क्योंकि ये कोई क्वेश्चन नहीं बनाना है, हमने सिंपल असर्टिव में बनाना है, तो ये नहीं हो सकता। यहाँ से ये ऑप्शन देखते हैं, how gorgeous the sunset is, ये तो दोनों सेम ही हो गए। How gorgeous is the sunset, ये भी एक्सक्लेमेटरी है, how gorgeous the sunset is, ये भी एक्सक्लेमेटरी है, तो ये जो है राइट ऑप्शन बनती है हमारे पास, the sunset is very gorgeous, this is the right answer, this is an assertive sentence. Next is transform the given sentence into superlative sentence. Superlative sentence जो है, सुपरलेटिव सेंटेंस का मतलब होगा कि उसमें एक सुपरलेटिव डिग्री होनी चाहिए। सुपरलेटिव डिग्री जैसे beautiful, more beautiful, most beautiful. Most beautiful जो वर्ड है वो एक सुपरलेटिव डिग्री है, तो इसमें भी हम यही चीज़ देखेंगे कि किसमें मोस्ट जो है वर्ड जो है लगा हुआ है, या, अ, मोस्ट लगा होगा या फिर सुपरलेटिव डिग्री दी होगी कोई भी। No other metal is as expensive as gold. अब यहाँ पर एक्सपेंसिव जो वर्ड है ये है एक पॉजिटिव डिग्री, ठीक है, जिसकी कंपैरेटिव डिग्री बनेगी मोर एक्सपेंसिव और सुपरलेटिव डिग्री बनेगी मोस्ट एक्सपेंसिव। अब इसमें हम ढूंढेंगे no other metal except gold is expensive, इसमें तो कोई भी मोस्ट एक्सपेंसिव वर्ड नजर नहीं आ रहा है, so this is not superlative sentence. Gold is expensive of all the metals, इसमें भी कोई एक्सपेंसिव, मोस्ट एक्सपेंसिव वर्ड नहीं है, so this is also not an option. Isn't gold the most expensive of all, all metals, अब इसमें मोस्ट एक्सपेंसिव तो लगा हुआ है, लेकिन ये जो सेंटेंस है इसकी कोई फॉर्मेशन ही नहीं है, गलत है ये, ठीक है, सुपरलेटिव सेंटेंस नहीं बन रहा है ये कोई। Gold is the most expensive of all metals, ये जो है सेंसिबल सेंटेंस है, तो इसमें मोस्ट एक्सपेंसिव भी लगा हुआ है, सो ये जो है हमारा राइट आंसर है, it is with a superlative degree, so it is the superlative sentence. Next is dash are the sounds articulated in the glottis. ये बहुत इजी क्वेश्चन है, दिखने में ऐसे क्वेश्चन मुश्किल लगते हैं, लेकिन जब हम इनको टिप्स एंड ट्रिक्स के याद, साथ याद करेंगे तो ये इनसे इजीएस्ट क्वेश्चन नहीं होंगे। अब देखो यहाँ पे ग्लॉटिस की बात हो रही है, सब कुछ भूल जाओ, वेलार, पैलेटल कुछ भी नहीं, नन ऑफ द अबव तो ऑप्शन होता ही नहीं है। सो ग्लोटल, ग्लॉटिस से निकल रही है तो वो ग्लोटल साउंड होगी, ठीक है। फ व, अब जब हम इनको बोलते हैं फ व, आप बोलकर देखिए, इसमें आपके लिप्स भी यूज हो रहे हैं, डेंटल टीथ भी यूज हो रहे हैं, तो this is a labiodental, these are labiodentals. फ व, जब हम इसको बोलते हैं हमारे ऊपर वाला जो, अ, दांत होते हैं वो नीचे वाले लिप्स के साथ अंदर से वो टच हो रहे हैं, लेबियोडेंटल, इसको हम बोलते हैं लेबियोडेंटल। डेंटल नहीं है क्योंकि इसमें अकेले दांत नहीं यूज हो रहे हैं, बायलेबियल भी नहीं है, बायलेबियल में दोनों लिप्स यूज होते हैं, जैसे ब, जब हम बोलते हैं ब हमारे, सॉरी मेरा ब गलत हो गया, जब हम बोलते हैं ब तो दोनों लिप्स जो है यूज हो रहे हैं, ठीक है। म, म बोलते हैं उसमें भी दोनों लिप्स यूज हो रहे हैं, तो ये बाइलेबियल होते हैं, ठीक है। एल्वियोलर भी नहीं है ये। So this is the answer, labio dental is the right answer. Next question है हमारे पास, which tense is use to express general truths and facts. बहुत ईजी क्वेश्चन है, सबसे पहला जो हम टेंस करते हैं वो यही होता है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस से होता है, जो जिसको हम यूज करते हैं जनरल ट्रुथ्स एंड फैक्ट्स के लिए, ठीक है। मैम हमें जब पढ़ाते हैं फिफ्थ सिक्स में से, जब हम टेंस पढ़ना शुरू करते हैं तो सबसे पहला टेंस यही होता है कि जनरल ट्रुथ को, फैक्ट को, डेली एक्टिविटीज़ को जब हम, अ, लिखते हैं तो वो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में लिखते हैं, जिसके आंसर में लास्ट में ता है ती है लगा होता है, ठीक है। Fill in the blank with the past perfect continuous. अब देखो पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूज की बात हो रही है, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूज का जो रूल होता है वो क्या होता है, had plus been plus first form plus ing. This is the rule of past perfect continuous tense, ठीक है। Workers dash day and night till the building was completed. अब वर्ब जो दी हुई है हमारे पास वो है वर्क, तो हैड बीन वर्किंग बनना चाहिए इसके अकॉर्डिंग, ठीक है। Had been working, have been working नहीं, आर वर्किंग ये तो, अ, प्र-, अ, सिंपल कॉन्टिन्यूज में आ गया, नहीं। हैज बीन वर्किंग नहीं लगेगा क्योंकि यहाँ पर जो है हमारे पास प्लूरल है और हैज बीन वर्किंग लगता है जब हमारे पास सिंगुलर होता है, और मोर ओवर ये तो पास्ट है तो यहाँ पर तो नहीं लगेगा। So the right answer is had been working. Next is future indefinite tense में हमें इसको चेंज करना है। Sakshi is the head girl of our school, ठीक है। फ्यूचर में हमें पता है विल ही लगता है या फिर शेल लगता है, ठीक है। अब हैज हैव ये तो कोई मतलब ही नहीं है लगेंगे। अब यहाँ पर आप कंफ्यूज हो गए कि वुड भी लगा हुआ क्योंकि will say would बनता है ना, तो आप ये कंफ्यूजन, अ, बिल्कुल नहीं दिमाग में लाना कि यहाँ पे भी वुड लगा हुआ है, अ, will say ही बनता है तो ये भी फ्यूचर हो सकता है। लेकिन ये पहले हम इसको देखेंगे, इसमें क्या कहा गया है कि साक्षी जो है स्कूल की हेड गर्ल है, ठीक है। तो फ्यूचर इंडेफिनिट क्या होगा इसका फ्यूचर इंडेफिनिट कि साक्षी स्कूल की हेड गर्ल होगी, ठीक है। अगर अभी at present Sakshi head girl है अगर स्कूल की, तो इसका फ्यूचर इंडेफिनिट होगा कि साक्षी स्कूल की हेड गर्ल होगी, तो उसके अकॉर्डिंग ये मतलब बनता है shall be the head girl of our school. अगर हम वुड हैव बीन लगा चूज करेंगे तो इसका मतलब हो सकता है कि हो सकती है साक्षी जो है स्कूल की हेड गर्ल हो सकती है, लेकिन हमारे पास फ्यूचर इंडेफिनिट में ये इज लगा हुआ है ना, तो इज को तो शेल में ही चेंज होगा, ये वुड हैव बीन की तो कोई बात ही नहीं हो रही है, हो सकती नहीं है, हमने तो बनानी है भाई वो हेड गर्ल, ठीक है ना। तो next is complete the following sentence, Tokyo is dash city I have ever lived in. अब यहाँ पर द मोस्ट बिग, ये तो बिल्कुल ही गलत है, है ना। The bigger, the biggest, the more big, more big भी नहीं होता है, द मोस्ट बिग भी नहीं होता है, ये दोनों तो गलत हो गए, ठीक है। अब बिगर है या बिगेस्ट, दोनों में से क्या आएगा, आपको इसमें कंफ्यूजन हो रही होगी। तो देखो जब कंपैरेटिव डिग्री होती है, जैसे बिगर एक कंपैरेटिव डिग्री है, वो तब लगती है जब हम कोई दो चीजों को कंपेयर करते हैं, ठीक है।
लेकिन यहाँ पर क्या बात हो रही है कि टोक्यो तो भाई ऐसी सिटी है कि जितने भी मैं अब तक सिटीज में रहा हूँ, ठीक है, तो दो सिटीज की तो बात नहीं हो रही है, ज्यादा की बात हो रही है, ठीक है। जितनी भी सिटीज में मैं अब तक रहा हूँ टोक्यो उसमें सबसे ज्यादा बिगेस्ट है। अगर यहाँ पर एक और सिटी का नाम होता, Tokyo is dash city I, uh, then एक और सिटी का नाम आ जाता तो द बिगर आ सकता था, क्योंकि यहाँ पर दो सिटीज होती। अब जब दो से ज्यादा है तो द बिगेस्ट, सुपरलेटिव हमेशा दो से ज्यादा को लेता है। Next is complete the following sentences. A vegetarian is someone dash doesn't eat meat. इसमें हुम नहीं लगेगा क्योंकि हुम जो है उसका मतलब होगा जिसका, ठीक है, विच का मतलब होगा कोई चीज के बारे में अगर बात कर रहे हैं, हुज भी सेंस में नहीं आ रहा है तो who is the right answer. Next, next again हमारे पास है complete the following sentence dash be famous one day. Would you like be famous one day? नहीं, would you like to be famous one day, अगर बी लगा हुआ तो टू लगेगा ही लगेगा, है ना। Would you like to be famous one day. Next option तो हमने पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। This is how many dash of trousers have you got. अब जब भी हमारे पास कोई चीज दो में होती है, लाइक जैसे चश्मा होता है उसके भी दो होते हैं ना, ग्लासेस दो होते हैं, सीजर होती है, सीजर के भी दो पैर होते हैं, तो ऐसे ही जो ट्राउजर्स है ये भी दो में ही आती है ना, दो में दो होते हैं। तो ऐसी चीजों के लिए पेयर वर्ड यूज होता है, यहाँ पे पेयर आएगा, पेयर्स नहीं आएगा, पेयर यूज होता है। How many dash of trousers have you got, how many pair of trousers have you got, ठीक है। सो बाकी के आंसर जो है गलत है। Next is choose the correct option. He was writing a thesis paper. अब इसको हमने एक्टिव वॉइस को पैसिव वॉइस में चेंज करना है, ठीक है। चेंज करने के लिए पहले हम इसका टेंस देखेंगे। ये है पास्ट कॉन्टिन्यूस वॉज राइटिंग। जब भी हमारे पास पास्ट कॉन्टिन्यूस होता है एक्टिव वॉइस में तो वो चेंज होता है was plus being plus third form. अब हैड बीइंग रिटन, वॉज इसमें है ही नहीं है, बीइंग रिटन वॉज नहीं है इसमें, ये भी गलत होगा। वॉज बीइंग नहीं है इसमें तो ये भी गलत होगा। A thesis paper was being written, देखा तीनों चीजें मिल गई ना, तो ये है हमारा right answer. Next is the grocer displayed the prices. अब ये भी फिर से हमारे पास एक्टिव वॉइस में आ गया। इसका, अ, पैसिव में जब हम चेंज करेंगे तो पहले हम इसका टेंस देखेंगे। This is simple past. Simple past जो है चेंज होता है was were plus third form में। अब इसमें प्राइजेस डिस्प्लेड, अब थर्ड फॉर्म तो है, वॉज वर कुछ भी नहीं लगा हुआ, सो ये गलत आंसर नहीं है। The price was displayed by the grocers, ठीक है, ये बिल्कुल ठीक है, लेकिन ध्यान रखना है आपने किस चीज का, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास है प्राइजेस, तो यहाँ पर है सिंगुलर, सो ये भी आंसर नहीं है। Grocer got down the prices, ये तो किसी सेंस में बनने नहीं रहा है, ठीक है। अब ये रहा हमारे पास वर लगा हुआ है क्योंकि यहाँ पे प्राइजेस वर्ड है, है ना, ये देखो ये बिल्कुल ठीक था आंसर, लेकिन तब अगर यहाँ पर हमारे पास सिंगुलर में होता प्राइस होता तो ये बिल्कुल ठीक था। ये इन चीजों का हमने ध्यान रखना है, ठीक है। Were displayed by the grocer, the prices were displayed by the grocer, ये है हमारा right answer.
So this was today's video. I hope आपको ये अच्छी लगी होगी। If so please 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 like the video, share the video and do subscribe my channel for such videos. Thank you very much.